मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज की वीडियो में हम एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं रिलायंस कम्युनिकेशन लिमिटेड के बारे में और साथ ही कवर करेंगे इसके रिगार्डिंग कुछ latest अपडेट्स और साथ ही वीडियो में मैं आगे आपके साथ शेयर करूंगा आने वाले समय में रिलायंस कम्युनिकेशन के short term targets और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होने वाले। स्टॉक की करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो फिलहाल ये स्टॉक हमें one rupees point eighty five पैसे पे ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और आज स्टॉक में हमें एक फाइव परसेंट की काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट देखने को मिले। जहाँ रिसेंटली देखा जाए तो स्टॉक सिर्फ हमें वीक में एक बार यानी मंडे मंडे ट्रेड हो रहा था, लेकिन अब स्टॉक फिर से यहाँ पे रेगुलर ट्रेड में आते हुए नजर आ रहा है, जिसके चलते भी स्टॉक में हमें एक अच्छी तेज़ी यहाँ पे देखने को मिलती हुई नजर आ रही है और आने वाले कुछ दिनों तक आपको इसी तरह स्टॉक में कंटिन्यूसली अपर सर्किट भी देखने को मिलेगी। क्योंकि एक तरफ देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन में जो अपर सर्किट और जो लोअर सर्किट का जो सिलसिला है वो अभी से नहीं, हमें काफ़ी लंबे समय से देखने को मिला, जहाँ स्टॉक वन रुपीज़ पॉइंट सिक्सटी पैसे या वन रुपीज़ पॉइंट सेवेंटी पैसे या से कंटिन्यूसली अपर सर्किट लगाता है और may be two rupees point twenty पैसे और टू रुपीज़ थर्टी पैसे इस रेंज के आसपास जाके स्टॉक में फिर से हमें एक रिवर्सल देखने को मिलता है, जहाँ से स्टॉक फिर से हमें पहले की तरह कंटिन्यूसली लोअर सर्किट भी लगाते हुए नजर आता है। और ये सिलसिला हमें काफ़ी लंबे समय से देखने को मिल रहा है, लेकिन आने वाले कुछ दिन यहाँ पे रिलायंस कम्युनिकेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हुए नजर आ रहे हैं, जहाँ आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें रिलायंस कम्युनिकेशन में काफ़ी बड़े अपडेट्स भी देखने को मिलती हुई नजर आ सकती है। और जैसे कि आपको हमने रिसेंटली बोला, आने वाले कुछ दिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अभी भी देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन हमें एनसीएलटी कोर्ट में देखने को मिला है और कोई भी स्टॉक जब एनसीएलटी कोर्ट में होता है तो उस स्टॉक में कोई latest update या कोई बड़ी अपडेट आने में काफ़ी लंबा समय देखने को मिलता है। लेकिन रिसेंटली देखा है तो स्टॉक हमें इंसॉल्वेंसी रेजुलेशन की ओर बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जिसके चलते रिलायंस कम्युनिकेशन की जो कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स है वो कंटिन्यूसली यहाँ पे मीटिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, जहाँ 29 जुलाई को भी एक मीटिंग हमें देखने को मिली और साथ ही 24 जुलाई को भी हमें एक काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पे देखने को मिली, लेकिन उसके रिगार्डिंग कोई क्लियर अपडेट अभी तक हमें यहाँ पे बाहर निकलते हुए नजर नहीं आ रही। और जैसे कि आपको मैंने बोला, आने वाले 10 या 12 दिनों के बाद कंपनी यहाँ पे अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स भी अनाउंस करते हुए नजर आ रही, जो कि फिलहाल देखा जाए तो एक स्टॉक के लिए एक काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट भी नजर आ रहा है, क्योंकि रिसेंटली लास्ट ईयर की कंपेयर करें तो लास्ट ईयर को कंपनी ने अराउंड ट्वेल्थ अगस्त 2023 को अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स यहाँ पे अनाउंस किए थे। और मैं भी रिसेंटली देखा है जहाँ एक तरफ इंडिया में टेलीकॉम सेक्टर के स्टॉक्स में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली, जहाँ गवर्नमेंट भी टेलीकॉम सेक्टर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस है और कंटिन्यूसली एक बड़े-बड़े इन्वेस्टमेंट भी करते हुए नजर आ रहे हैं। जहाँ रिसेंटली बीएसएनएल की बात करें या एमटीएनएल की बात करें, इन दोनों स्टॉक्स को जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वो कंटिन्यूसली एक रिवाइवल और जो पैकेजेस यहाँ पे देते हुए नजर आए, जिसके चलते स्टॉक के जितने भी नेगेटिव पॉइंट्स है वो धीरे-धीरे अब पॉजिटिव होते हुए नजर आ रहे हैं।
जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें रिलायंस कम्युनिकेशन में भी कोई सेटलमेंट की अपडेट यहाँ पे देखने को मिलती हुई नजर आएगी एनसीएलटी कोर्ट में। क्योंकि अभी भी देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन में हमें कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी नजर आ रहे, कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स भी नजर आ रहे। कंपनी के नेगेटिव पॉइंट्स यही है कि रिलायंस कम्युनिकेशन के ऊपर जो कर्ज है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है, लेकिन अभी भी देखा है जो कंपनी का जो बिजनेस है वो अभी भी हमें अच्छी तरीके से वर्क करते हुए नजर आ रहा है। जब अभी भी देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन के जो ऑल ओवर इंडिया में जो टावर्स है वो अभी भी अच्छी तरीके से वर्क करते हुए नजर आ रहे हैं और साथ ही इनका जो ब्रॉड बेस्ड बिजनेस है वो अभी भी कॉर्पोरेट लेवल पर एक अच्छी खासी यहाँ पे सर्विस देते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि आने वाले समय में रिलायंस कम्युनिकेशन के लिए एक अच्छी खासी गेम चेंजिंग भी पॉइंट होते हुए नजर आ सकता है। और जैसे कि आज स्टॉक की डिलीवरी वॉल्यूम की बात करें तो आज स्टॉक में हमें एक अपर सर्किट देखने को मिली, जिसके चलते स्टॉक में हमें एक अच्छी खासी बाइंग भी यहाँ पे होते हुए नजर आ रही। जहाँ आज की जो सबसे बड़ी लास्ट डील की बात करें जहाँ पे अराउंड टू करोड़ शेयर्स बाय किए गए, जिसकी जो टोटल वैल्यू प्राइस है अराउंड थर्टी सेवन लाख हमें देखने को मिले। और साथ ही आज की जो दूसरी बड़ी लास्ट डील है जहाँ पे around one crore twenty five lakh shares buy किए गए, जिसकी जो टोटल वैल्यू प्राइस है अराउंड हमें 23 लाख के नियर बाय देखने को मिले। तो ऐसी अच्छा वॉल्यूम अगर इसी तरह स्टॉक में आएगा तो स्टॉक में हमें इजीली ऐसे टू रुपीज़ पॉइंट फिफ्टी पैसे और मे बी short term में थ्री रुपीज़ के टारगेट्स भी बहुत जल्द दिखाते हुए नजर आ सकता है। तो फिलहाल देखा जाए तो रिलायंस कम्युनिकेशन का जो मेन फोकस है वो हमें क्वार्टर वन के रिजल्ट्स के ऊपर देखने को मिल रहा है और एक बार कंपनी अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट्स में अच्छे नंबर पोस्ट कर लेगी तो स्टॉक में हमें आने वाले कुछ दिनों के बाद कंटिन्यूसली अपर सर्किट भी लगाते हुए नजर आ सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। रिलायंस कम्युनिकेशन में जैसे कोई latest update या जैसे कोई Latest news होगी तो आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले वीडियो देखने को मिलेगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते अगले वीडियो में। Thank you.